इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं max healthcare institute के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 427.65 की करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग स्टॉक में जो है तीन परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रही है। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड, फिर इसका फोरकास्ट देखेंगे, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की, फिर उसके बाद में जो इसके टेक्निकल चार्ट पे भी एनालिसिस करने वाले हैं। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो 2022 को 21 के साथ अगर हम कंपेयर करते हैं तो रेवेन्यू और प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, काफ़ी अच्छा हमें जंप देखने को मिल रहा है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री का प्लान करते हैं तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है इसमें एंट्री का प्लान बनाना है। तो चलिए दोस्तों अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। एट एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 100% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं एंजल टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो नीचे के साइड में हमने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन जो है ड्रॉ किया है। ऑलमोस्ट 420 से लेके 430 तक का ये वाला जो जोन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, क्योंकि स्टॉक जो है पहले भी इसी लेवल पे आने के बाद मल्टीपल टाइम हमें देखिए यहीं से ऊपर की ओर सपोर्ट लेके बाउंस करता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन पिछले दो से तीन दिन में हमें यहाँ पे बहुत ही बड़ी भारी गिरावट देखने को मिली थी। अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो फर्स्ट फरवरी को स्टॉक में ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के आसपास जो गिरावट देखने को मिली, उसके बाद आज के दिन में भी तीन परसेंट से ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। तो अभी तो ये वाले जो इंपॉर्टेंट जोन पे आ चुका है, अगर से यहाँ पे सपोर्ट लेके आज के दिन में या कल के दिन में ग्रीन कैंडल बन के क्लोजिंग देखने को मिलती है तो यहाँ से अगेन फर्दर हमें इस तेजी के ऊपर की ओर कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो पहले ग्रीन कैंडल बन के क्लोजिंग का वेट करिए, फिर इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस रख के ही आप जो इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो 460 से लेके ऑलमोस्ट यहाँ पे नीचे के साइड में 455 का ये वाला जो जोन रहेगा हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि पहले भी इसी लेवल पे आके मल्टीपल टाइम हमें रिजेक्शंस देखने को मिल चुके हैं। तो इसको भी ऊपर की ओर अगर ब्रेकआउट दे देता है तो यहाँ से हमें फर्दर तेजी ऊपर की साइड में कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। तो उस पर हम जो है सेपरेट वीडियो बनाएंगे, अभी यहाँ पे अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
अब हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें max healthcare का देखना है तो हम यहाँ पे max healthcare सर्च करेंगे। देखिए स्टॉक का नाम हमारे सामने दिखाई दे रहा है, उस पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। हमने पहले से इसको ऐड करके रख लिया है, तो यहाँ पे हम इस पर अगेन टैप करेंगे, कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पे देख सकते हो। हमने जस्ट इसका चार्ट पे एनालिसिस किया है, तो हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप डिलीवरी में अगर आप बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप इंट्राडे में करेंगे। हमें यहाँ पे क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें यहाँ पे थर्टी क्वान्टिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे थर्टी एंटर करेंगे। यहाँ पे देखिए प्राइस में लिमिट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। तो यहाँ पे प्राइस में हमें एंटर करना होगा। जैसे कि अब मान लीजिए हमें 425 पे बाय करना है तो यहाँ पे हम एंटर करके रखेंगे प्राइस में, तो जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर जो एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका जो है ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे हमें टच करना है। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसीजर रहेगी इंट्राडे के लिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ये जो वीडियो बनाई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।